नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं A.S. ACADEMY, मैं हूं आपके साथ अरविंद। दोस्तों आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती वर्ग तीन के लिए संस्कृत पेडागोजी के महत्वपूर्ण प्रश्न। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, संस्कृत पेडागोजी के जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ही मोस्ट आईएमपी है और दोस्तों परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण जो आने की पूरी संभावना है, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा और देखने के बाद वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन क्रमांक पहला। व्यक्ति के मन में रुचि एवं इच्छा पैदा करना तथा उसे कार्य करने के लिए प्रेरित करना कहलाता है। यदि आप किसी के मन में, किसी व्यक्ति के मन में रुचि और इच्छा पैदा करना और उसे कार्य करने के लिए प्रेरित करना क्या कहलाता है? शिक्षा, शिक्षण या प्रशिक्षण या प्रशिक्षा। तो ध्यान रखिएगा, जब हम किसी आदमी को मोटिवेट करते हैं, किसी आदमी को उसको पॉजिटिव सलाह देते हैं तो उसको हम शिक्षण बोलते हैं, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर बी आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्ति की कार्य क्षमता में सकारात्मक परिवर्तन लाई जाने वाली प्रक्रिया कहलाती है। यदि कोई व्यक्ति है वो व्यक्ति की कार्य क्षमता में सकारात्मक परिवर्तन लाए जाने वाली प्रक्रिया को क्या कहेंगे? प्रशिक्षा या फिर शिक्षा या शिक्षण या प्रशिक्षण। तो ध्यान रखना, इसका जो सही आंसर होता है वो होगा प्रशिक्षण, क्योंकि हम प्रशिक्षण के माध्यम से कोई भी आदमी की कार्य क्षमता हो उसमें हम सकारात्मक परिवर्तन कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शिक्षा के विविध अंगों में विशिष्ट महत्व है। जो शिक्षा के विविध अंग हैं उनमें महत्व क्या है? शिक्षा विधियों का, विधियों का या परिभाषा का या प्रशिक्षण का। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? शिक्षा में विविध अंगों में विशिष्ट महत्व होता है विधि का, यानी विधियों का, इसलिए ऑप्शन नंबर आपका ए सॉरी बी आंसर सही होगा। नेक्स्ट है, संस्कृत शिक्षण की सफलता हेतु विधि नहीं है, यानी संस्कृत शिक्षण की सफलता हेतु विधि नहीं है। कौन सी विधि नहीं है? पाठ्यशाला विधि या व्याकरण विधि या अनुवाद विधि या क्रिया विधि। तो जो संस्कृत शिक्षण की सफलता हेतु विधि उपयुक्त नहीं है वो कौन सी विधि नहीं है? क्रिया विधि नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी आंसर आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वैदिक काल में शिक्षा दी जाती थी। जो वैदिक काल था उस समय शिक्षा कैसी दी जाती थी? लिखित रूप में, मौखिक रूप में, शिष्यों के माध्यम से या जीव जंतुओं के माध्यम से। तो जो वैदिक काल में शिक्षा दी जाती थी वो मौखिक रूप से दी जाती थी, है ना। ऑप्शन नंबर बी आंसर आपका सही होगा।
नेक्स्ट है, गुरु के अस्वस्थ होने अथवा बाहर जाने की स्थिति में मेधावी छात्र द्वारा अन्य छात्रों को पढ़ाने कौन सी विधि अपनाई जाती है? सूत्र विधि, वाद विवाद विधि या कथन विधि, कथा कथन विधि या कक्षा नायक विधि। तो इसमें आपकी कौन सी विधि का यूज करते हैं, उपयोग करते हैं? कक्षा नायक विधि। जैसे हमारे क्लास में मॉनिटर होते हैं ना, तो उसको कक्षा नायक बोलते हैं, तो कक्षा नायक विधि का हम यूज करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विषय को स्पष्ट करने के लिए गुरु किस विधि का सहारा लेते हैं? यानी किसी भी विषय को स्पष्ट करने के लिए गुरु किस विधि का सहारा लेते हैं? भाषण विधि का, सूत्र विधि का, या प्रश्नोत्तर विधि का, या व्याख्या विधि का। तो हमेशा जब कोई भी बात को उनको स्पष्ट करना हो तो उसमें हमेशा वो भाषण विधि का यूज करते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर ए आंसर सही है। नेक्स्ट है, व्याकरण अनुवाद विधि उसकी शिक्षा पद्धति के बाद विकसित हुई। जो व्याकरण विधि है यह उसकी शिक्षा पद्धति के बाद विकसित हुई है। ये किसने कहा? लॉर्ड मैकॉले ने, मैकॉले ने, या कीथ ने, या हर्बर्ट ने, या कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं है। तो इसका जो सही आंसर होगा, लॉर्ड मैकॉले ने कहा था कि व्याकरण अनुवाद विधि उसकी शिक्षा पद्धति के बाद विकसित हुई है, है ना, इसलिए ऑप्शन नंबर ए आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पाठ्य पुस्तक विधि के समर्थक थे। जो भारत में पाठ्य पुस्तक विधि है उसके समर्थक कौन थे? Lord Macaulay, Radhakrishna Gopal, doctor West या फिर डॉक्टर कीथ। तो इसका जो सही आंसर होगा डॉक्टर वेस्ट इसके विधि के समर्थक थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्यक्ष विधि को कहते हैं। जो आपकी प्रत्यक्ष मतलब दिखाई देने वाली विधि है उसको क्या कहते हैं? निर्वाध विधि, गुरु शिष्य का सीधा संपर्क, अन्य के द्वारा शिक्षा प्रदान करना, या कोई नहीं इनमें से। तो इसका जो सही आंसर होगा निर्वाध विधि, है ना, ऑप्शन नंबर ए आंसर सही होगा। ये प्रत्यक्ष विधि को हम निर्वाध विधि भी कहते हैं। व्याकरण भाषा का होता है, व्याकरण भाषा का क्या होता है? अनुचर, सहयोगी, शासक या निर्देशक। तो इसका जो सही आंसर होगा व्याकरण भाषा का होता है, व्याकरण भाषा का क्या होता है? शासक होता है, है ना, इसलिए ऑप्शन नंबर सी आंसर सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रारंभिक स्तर पर संस्कृत व्याकरण की सर्वोत्तम प्रणाली है। यानी जो प्रारंभिक स्तर है उस स्तर पर संस्कृत व्याकरण की सर्वोत्तम प्रणाली क्या है? आगमन प्रणाली या फिर निगमन प्रणाली या सूत्र प्रणाली या फिर अव्याकृति प्रणाली। तो इसका जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा? अव्याकृति प्रणाली, यानी ऑप्शन नंबर डी आंसर आपका सही होगा, ठीक है, अव्याकृति प्रणाली।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, माध्यमिक स्तर पर संस्कृत व्याकरण की प्रणाली है। जो माध्यमिक स्तर पर संस्कृत व्याकरण की प्रणाली क्या है? सूत्र प्रणाली, व्यास प्रणाली या आगमन निगमन प्रणाली या वाद विवाद प्रणाली। तो इसका जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा? आगमन निगमन प्रणाली। ऑप्शन नंबर सी आंसर आपका सही रहेगा। संस्कृत भाषा में व्याकरण के ज्ञान की आवश्यकता है। जो संस्कृत भाषा है इसमें आपके व्याकरण के ज्ञान की आवश्यकता है नहीं है या कम या न्यून न्यूनाधिक। तो इसमें कौन सा आप सही आंसर होगा? मतलब संस्कृत भाषा में व्याकरण के ज्ञान की आवश्यकता नहीं है या है, ये बताना है आपको। मतलब आप देखिएगा संस्कृत की कोई भी भाषा हो व्याकरण के बिना तो नहीं होगी, तो मतलब उसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? इसमें व्याकरण की आवश्यकता है, इसलिए ऑप्शन नंबर आपका बी आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्याकरण है व्याकरण साधन, साध्य या साधन साध्य या असाध्य। तो व्याकरण क्या है आपका? एक साधन है, है ना। व्याकरण क्या है? साधन है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए आंसर सही रहेगा। हर बारटीय विधि में कितने पदों द्वारा शिक्षण का विधान किया गया है? जो हर बारटीय विधि है इसमें कितने पदों द्वारा शिक्षण का विधान किया गया है? चार, पाँच, छः या सात। तो इसमें ध्यान रखना पांच विधान किया गया है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आंसर आपका सही होगा। अष्टाध्यायी सूत्रों का विवेचन है। अष्टाध्यायी सूत्रों का विवेचन कहाँ है? चार हजार, तीन हजार, पाँच हजार या चार हजार एक सौ। तो जो अष्टाध्यायी सूत्रों का विवेचन है वो कितना है? चार हजार, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आंसर आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्याकरण का प्रमुख कार्य क्या है? व्याकरण का जो प्रमुख कार्य क्या है? समाज की स्थापना करना, धर्म की प्रधानता, भाषा का विश्लेषण, अर्थ का विश्लेषण। तो इसमें जो व्याकरण का प्रमुख कार्य है भाषा का विश्लेषण करना, यानी ऑप्शन नंबर सी आंसर आपका सही है। व्याकरण की नवीनतम विधि है। व्याकरण की जो नवीनतम विधि क्या है? आगमन निगमन विधि, सहयोग विधि या सूत्र विधि या सूक्ष्म शिक्षण विधि। तो इसमें सही आंसर आपका क्या होगा? व्याकरण की नवीनतम विधि मतलब नई विधि कौन सी है? नई विधि है आपकी सूक्ष्म शिक्षण विधि, यानी ऑप्शन नंबर डी आंसर आपका सही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, इनमें से प्राचीन विधि है। इनमें से प्राचीन विधि कौन सी? प्राचीन मतलब पुरानी। पाठ्यपुस्तक विधि, परायण विधि या संरचनात्मक विधि या पर्यवेक्षण अध्ययन विधि। तो इनमें से जो प्राचीन यानी पुरानी विधि है वो आपकी कौन सी विधि है? परायण विधि आपकी सबसे पुरानी विधि है, ठीक है।
संग्रंथन विधि, जो संग्रंथन विधि कौन सी है? नवीन विधि, प्राचीन विधि या नवीनतम विधि। तो जो संग्रंथन विधि है वो आपकी कौन सी विधि होगी? संग्रंथन विधि। संग्रंथन विधि आपकी वो है प्राचीन विधि, यानी ऑप्शन नंबर बी आंसर आपका सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषा संसर्ग विधि। भाषा संसर्ग विधि है नवीन विधि, नवीनतम विधि या प्राचीन विधि, नवीन एवं नवीनतम विधि। तो इसमें जो सही आंसर होने वाला है वो आपका कौन सा होगा? भाषा संसर्ग विधि है। कैसी विधि है? भाषा संसर्ग विधि यानी एक प्राचीन विधि है। ठीक है, संस्कृत भाषा का प्राण है। संस्कृत भाषा का प्राण क्या है? अनुवाद, संधि, समास या व्याकरण। तो संस्कृत भाषा का जो प्राण है वो व्याकरण है। ठीक है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी आंसर आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृत भाषा की शब्द रचना में महत्व होता है। संस्कृत भाषा की जो शब्द रचना है उसमें महत्व होता है, किसका महत्व होता है? उतार चढ़ाव का, स्वर एवं लाभ का, क्रमबद्धता का या छंदबद्धता का। तो संस्कृत भाषा की शब्द रचना में जो महत्व होता है वो किसका महत्व होता है? स्वर एवं लाभ का होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी आंसर आपका सही होगा। क्या होगा? स्वर एवं लाभ का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, संस्कृत भाषा के अध्ययन से आपका क्या होता है? आर्थिक लाभ होता है, सांस्कृतिक लाभ होता है, प्राच्य साहित्य का ज्ञान होता है या भाषा का ज्ञान होता है। संस्कृत भाषा के अध्ययन से आपको क्या होगा? प्राच्य साहित्य का ज्ञान होता है, है ना, इसलिए ऑप्शन नंबर सी आंसर आपका सही रहेगा। तो दोस्तों हमने इधर पे प्रैक्टिस सेट्स फिनिश कर लिया है। नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट्स हम आपके लिए बहुत जल्दी लेकर आएंगे। और ध्यान रखिएगा, यदि आपने वर्ग तीन के नोट्स अभी तक नहीं मंगाए हैं तो वर्ग तीन के नोट्स मंगाने के लिए आप दिए गए नंबर पर अपना नाम और अपना एड्रेस व्हाट्सअप करें, वहां पर आपको सारी डिटेल मिल जाएगी और आपके नोट्स बुक हो जाएंगे। दो से तीन दिन में नोट्स आपके घर पर स्पीड पोस्ट के माध्यम से पहुंच जाएंगे। तो आप अपनी घर बैठ के तैयारी करें और अच्छे से तैयारी करें और मेरिट में आने से आपकी बहुत संभावनाएं बढ़ जाएंगी। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए नमस्कार, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। God bless.